हलो फ्रेंड्स में हूँ राजीब आज हम देखेंगे कैसे whatsapp और adsense एकसाद करके कैसे आप पैसा कमा सकतो तो बहुत लोग कमा रहा है अभी मैंने दो दिन पहले एक tutorial देखा धर्मिंदल सेर का my smart support का तो उसको मैं देखा रहा है सेर ने whatsapp और adsense एकसाद करके कैसे तो उसमें theory part है मैं practical करके देखाता हूँ आपको ठीक है तो चलिए तो पहले तो आपको जो sample होगा जो html का वो मैंने फोबैट कर दूँगा ठीक है उसके बाद आपको क्या process करना है step by step मैं देखा देता हूँ तो देखिए मैं एक sample create किया ठीक है तो इसमें क्या है मेरा जो link है उसको आप चेंज करके सिर्फ आपका link डाल दो ठीक है तो उसके लिए पहले तो आपको जो sample है इसको download करना है तो description में मैं दे दूँगा उसको download करना उधर से तो आपको theory part थोड़ा सा मैं बोल देता हूँ तो इसमें कैसे आप पैसा गामा सकते हो ठीक है यह जो दिवाली का HTML code है यह आपको एक website में रहेगा ठीक है इसमें आपका ads चलेगा ठीक है इसमें इधर कुछ ad चलेगा तो अभी नहीं डला हुआ मैं जब live किया हुआ मेरा जो domain में था उसमें एड हुआ आड़ हुआ देखिए इधर चल रहा है ठीक है इसमें बहुत सरा एड़ दिया इधर एड़ Lगा दिया इधर एड़ है तो इसमें बहुत एड़ है ठीक है इसमें मेरा इंकम हो रहा है तो आप कैसे तो आप जो sample है इसमें कैसे आप एड आपका खुद का एड डाल सकते हो ठीक है और कैसे एक काम करेगा पूरा स्टेप आपको देखा दूँगा अगर आपके पास होस्टिंग है आपका खुद का तो चलेगा नहीं तो आप ब्लॉगर में भी कर सकते हो क्योंकि यह जो कोड है यह HTML का है तो उ ऐड आपो क्या करना है रइट क्लिक करना है उसके बाद एड़िट करना है ठीक है इस सो की पैले में एक बात तपको देखा देता हूं तो तो इसमें कैसे पैसा खाम सकते हो आप जो है अब फ्रेंड से शेयर कर देने के बाद ओभी क्लिक करेगा तो उसको भी एक नाम पूछेगा देख लिजी इसका सैंपल अगर में रिलोट करूँ तो इसमें देखेगा देखिए अभी रिलोट करने से नाम पूछ रहा है तो मोबाइल पे ज्यादा एफिक्ट आपको समझ मे आता देखिए इसमें मेरा नाम पूछा उसके बाद नाम देने क knife रहा है तो आपको यह अच्छा लगेगा किसी को भी तो ओकिया करेगाukan इसमें किया आपका इंकाम होगा आपका जो Google के एड्सेंस है उसमें एड लगने के बाद आपको इंकाम हो जाएगा थीग है तो HTML code download करने के बाद आपको एडिट करना है तो मैं इडिट पर आ गया इसमें क्या changes करना है तो देखिए पहला तो में मेरा जो hosting है देखिए इधर क्या है इधर दिवाली के लिए मैंने दो कुछ नहीं करना ज्यादा एडिट नहीं करना एक है दो है दोनों images से तो आप अगर आपका जो event होगा उसका regarding आप image चूश कर लिए दो ठीक है उसको आप upload कर दीजिए तो मैंने मेरा जो upload किया हुआ इसमें देखिए मेरा hosting है तो hosting में मैं अप्लोड कर देए उसका link जस देखिए link कैसे link कैसे लेना है ये जो link है ये image का link है ठीक है और एक डाला इसका link है ये बला link है ठीक है तो आप आपका blogger में upload कर दो उसके बाद उसका link ले लो लेने के बाद इसमें change कर दो क्या changes करना है देखिए जो आपका blogger करकर लिंक होगा ठीक है उसको आपको चेंज करना है इसमें देखे ये एक इमेज है ठीक है जो मेरा लिंक यूज को अपको लिंक चेंज कर दो खार आप एक काम करो लिएफ करो स्वारी विंड्रो दबागे आप करो क्योड से कॉंट्रोल एक बाद आप सिंप्ल लिग दो News Hello मेरा डोमेन का उसके बएद पहला आप करो आप करने के बाद आप में आ जाएगा ठीक है? ओ देखेगा किधार भी आपका लिंक सो हो जाएगा ठीक है? धो है अभा ही Down में क्लिक करने के बाद find है टो मेरा जो इमेज है उसको आप चेंज आपका इमेज कर दो ठीके पहला कम हो गया उसके बाद आपका क्या है एडसेंस के जाने के बाद अपको इसके ऊड़ लेना है एडसेंस का कोड अबक अब लेने के बाद उधार मेरा भी कोड ड़ला हुआ था देखा देता देखी इधर हीडर एडसेंस कोड ठीक है इसमें जो कोड है मेरा उसको आप हटा दो इधर से हटाना है इधर से कोड हटा दो जिस क्रीप्ट है इधर से यह कोड से इसको चेंज कर दो चेंज करके आपका खुद का कोड इसमें डाल दो इसमें क्या होगा इध से इधर से इधर तो यह आप खूद का कोट इसमें ढाल दो तो उसमें क्या होगा आपका तो कर इधर तक ठीक है यह बला एक कोट और एक फूटर में डाला तो दो कोट मैंने डाल कर रहा ठीक है तो इसको चेंज करना है तो क्या करना है पहले लिंक को चेंज कर दो जो आपका इमेज होगा उसको चेंज कर दो उसके बाद एट्स को चेंज कर दो उसके बाद उसको सेप क करो और उसका जो html code है इसको तो कभी हो जाने के बाद को इसको select राल करो उसके बाद copy करने के बाद आप आपका blogger नहीं तो वर्टप्रिस का open कर लो उसके बाद आप क्या करना है add new ठीक है add new करने के बाद आपका जो है इसमें test में HTML में आ गया उसके बाद उसको paste गाड़ दो ठीक है simple paste करने के बाद आपको क्या करना है उसमें एक title देना है हुं तो मैं टेस्टिंग के लिए कर रहा हूं मेरे domain में testing के लिए और इसका private कर देता हूं ठीक है उसके बाद publish कर देता हूं ठीक है तो मैं भी फुस्ट करूंगा और आपको देखाऊंगा तो वो जो कोड डला हुआ वो फूरा का पूरा आ जाएगा आप जो है ब्लोगर मैं भी कर सकते हो ठीक है अगर आपका होस्टिंग नहीं है इसमें पहले नाम पूछ रहा है तो मेरा नाम देता हूं देने के बा है डिके फूरा की पूरा बूरा आ जायगा और नाम आ जायेगा इसमें ए भी चालो है एड़् भी आ गया ओ मोबैल पे भी अप देख सकते हो मुबैल पर थोड़ा ज्यादा अच्छा लागता ए जो है मोबारइल का भी आपको देखा देता हूं मोबैन पर ऐसा होगा ठीक है तो आप भी पैसा कामा सकते हो using WhatsApp and Google AdSense ठीक है अगर आपको वीडियो आच लगा तो प्लीज लाइक कर दीजिए थेंक्यो फर वाचिंग